अगर आपको हार्मोन्स की समस्या परेशान कर रही हो, अगर कोई हार्मोनल प्रॉब्लम हो या हार्मोन्स की समस्या आपको परेशान कर रही हो, खासतौर से महिलाओं का जो गायनोकोलॉजिकल सिस्टम होता है उसके पीछे चंद्रमा और मंगल की बड़ी भूमिका होती है। तो अगर आपको हार्मोन्स की समस्या परेशान कर रही हो, खासतौर से अगर आप महिला हो और चंद्रमा की वजह से आप हार्मोन्स से परेशान हो, तो क्या उपाय करेंगी? रात में भिगाए हुए बादाम सुबह के समय खाइए। थोड़े से बादाम रात में पानी में भिगा दीजिए और सुबह उस बादाम को चबा चबा कर खाइए, इससे आपको लाभ होगा। सोमवार के दिन उपवास रखिए और उपवास जब रखें तो सिर्फ फल खाएं और जल पिएं, अनाज का सेवन ना करें। सिर्फ फल खाएं, सिर्फ जल पिएं, अनाज का सेवन ना करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। एक चांदी का चौकोर टुकड़ा चांदी की चेन में किसी भी सोमवार को गले में धारण कर लें। अगर आप ऐसा करें तो जो हार्मोन्स की समस्या की वजह से आपको दिक्कत है, तो जो हार्मोन्स की वजह से आप मुश्किल में आ रहे हैं, वो समस्या निश्चित रूप से दूर हो जाएगी। चंद्रमा जब गड़बड़ होता है या शरीर का जल तत्व जब बिगड़ा हुआ होता है तो मानसिक तनाव होने की या डिप्रेशन होने की संभावना बहुत होती है। जिनका चंद्रमा बिगड़ा हुआ या कमजोर होता है, ऐसे लोगों को छोटी छोटी बातों पर टेंशन हो जाता है, छोटी छोटी बातों पर डिप्रेशन में आ जाते हैं, छोटी छोटी बातों पर या तो गुस्सा करते हैं या तो छोटी छोटी बातों पर रोने लगते हैं, प्रभावित हो जाते हैं। अक्सर ऐसे लोगों को डॉक्टर की दवाइयां खानी पड़ती हैं अपने मानसिक बीमारियों को ठीक करने के लिए। क्या करना चाहिए अगर मानसिक तनाव हमेशा रहता हो या मानसिक डिप्रेशन हमेशा रहता हो? एकादशी का उपवास हर हाल में रखना चाहिए। महीने में दो एकादशी आती है, कृष्ण पक्ष की और शुक्ल पक्ष की। दोनों ही एकादशी का उपवास हर हाल में रखें और जब एकादशी का उपवास रखें तो केवल लिक्विड डाइट, जलीय आहार ग्रहण करें। जल ले लें, फल खा लें, लिक्विड डाइट ग्रहण करें।
नॉर्मल कोर्स में सामान्य रूप से भोजन में दूध और दूध से बनी हुई चीज़ों का प्रयोग करें, इससे भी लाभ होगा। दूध खाएं, दूध पिएं, दही खाएं, क्रीम का इस्तेमाल करें, पनीर का प्रयोग करें, यानी दूध और दूध से बनी हुई चीज़ों का प्रयोग करें तो लाभ होगा। और अगर आपको मेंटल डिप्रेशन होता है या छोटी-छोटी बातों पर आपको तनाव हो जाता है तो क्या करेंगे? रोज रात में चंद्रमा का एक मंत्र है, स्क्रीन पर देखिए चंद्रमा का मंत्र, ओम श्रांग श्रीं श्रौं सह चंद्रमसे नमः। ओम श्रांग श्रीं श्रौं सह चंद्रमसे नमः। इस मंत्र का रोज रात में एक सौ आठ बार जप करें, इससे आपको निश्चित रूप से लाभ होगा। इस मंत्र का जप किया जाएगा रुद्राक्ष की माला से या मोती की माला से रात के समय, या अंगुलियों पर अगर आप रोज रात में सोने के पहले जप करें और उसके बाद सोएं तो निश्चित रूप से आपको लाभ होगा। अगर आपको एपिलेप्सी की यानी मिर्गी के दौरे पड़ने की समस्या हो तो इसमें भी चंद्रमा की भूमिका जरूर होती है। इसीलिए आप देखें कि छोटे बच्चों को जब मिर्गी पड़ती है, मिर्गी के दौरे पड़ते हैं, तो अमूमन आठ साल के पहले पड़ने शुरू हो जाते हैं और कुछ बच्चों का ये होता है कि आठ साल तक पड़े और उसके बाद वो बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। उसके पीछे बेसिकली होता है चंद्रमा। कुछ लोगों को तो बड़ी उम्र में भी पड़ते हैं। तो अगर आपको एपिलेप्सी के दौरे पड़ते हैं या मिर्गी के दौरे पड़ते हैं तो क्या उपाय करने चाहिए? सबसे पहले बता दूं कि ऐसी दशा में अगर डॉक्टर कोई दवाई दे रहे हैं और दवाई नियमित रूप से खाने के लिए कह रहे हैं तो डॉक्टर की दवाई नियमित रूप से खाइए, क्योंकि एपिलेप्सी में दवाइयां लंबे समय तक खानी पड़ती हैं। क्या करना चाहिए? रोज सवेरे जल में केवड़ा जल डाल करके स्नान करिए। रोज सवेरे जल में केवड़ा जल डाल करके नहाइए। एक बार में ढेर सारा खाना मत खाइए। अगर आपको एपिलेप्सी की प्रॉब्लम है तो थोड़ा थोड़ा खाना कई बार के इंटरवल पर खाइए। एक बार में ढेर सारा खाना ना खाइए तो ज़्यादा बेहतर होगा। वैसे तो रात में देर तक किसी को नहीं जगना चाहिए, लेकिन अगर आपको एपिलेप्सी की प्रॉब्लम है तो रात को देर तक जागने से और सुबह देर तक सोने से जितना संभव हो बचना चाहिए।
हर महीने की पूर्णिमा और अमावस्या को उपवास रखना चाहिए। पूर्णिमा और अमावस्या का व्रत रखें। इस दिन केवल जल और फल ग्रहण करें। नियम के हिसाब से व्रत रखें तो आपको लाभ होगा। और एक मंत्र आपको जरूर पढ़ना चाहिए अगर एपिलेप्सी के दौरे जैसी समस्या है। मंत्र देखिए स्क्रीन पर, मंत्र है ओम जूं सह माम पालय पालय। ओम जूं सह माम पालय पालय। इस मंत्र का सुबह और शाम एक सौ आठ बार जप करने से भी निश्चित रूप से लाभ होता है, एपिलेप्सी की समस्या में सुधार होता है। चंद्रमा जब kundli में बहुत बुरा ना हो, थोड़ा ही कमजोर हो, ज्यादा कमजोर ना हो, और चंद्रमा के साथ साथ कहीं मंगल का स्वभाव आ गया, कहीं चंद्रमा के साथ राहु का रोल आ गया, तो ऐसी दशा में क्या होता है, लोग ये कहते हैं कि मुझे छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आता है, छोटी छोटी बातें मुझे इरिटेट करती हैं, छोटी छोटी बातों पर चिड़चिड़ाहट पैदा होती है, घबराहट होती है या बेचैनी होती है। अगर क्रोध, चिड़चिड़ाहट, घबराहट या बेचैनी की समस्या हो तो क्या करना चाहिए? रोज सवेरे जल में केवड़ा जल डाल करके स्नान कीजिए। नित्य प्रातः जल में केवड़ा जल डाल करके नहाएं। जहां तक संभव हो भोजन में तीखी चीजों का प्रयोग ना करें। ज्यादा मिर्च मसाले या ज्यादा तेल वाली चीजें या ज्यादा तीखी चीजें भोजन में ग्रहण ना करें। शीतल पेय, कोल्ड ड्रिंक, चाय, कॉफी, इनसे परहेज करना चाहिए। शुद्ध दूध पीजिए, शुद्ध छाछ पीजिए और लस्सी पीजिए, लेकिन कोल्ड ड्रिंक, चाय और कॉफ़ी से परहेज कीजिए। अगर आपको छोटी-छोटी बातों पर इरिटेशन होती हो, छोटी-छोटी बातों पर अगर आपको क्रोध आता हो, छोटी-छोटी बातों पर अगर आपको गुस्सा होता हो, तो थोड़ा सा अपने खान-पान में सुधार ले आइए।